हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए डाबर हनी की जानकारी लेकर आई हूँ। यह शहद पूरी तरह से शुद्ध और सुरक्षित है, जो कि एक विश्वसनीय ब्रांड द्वारा बनाया जाता है। डाबर हनी बालों, त्वचा और शरीर के अनगिनत लाभ के लिए है। यह शरीर से चर्बी को जलाकर वजन कम करने में सहायता करता है और एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुणों से युक्त है, जिसकी वजह से यह सर्दी, खांसी, यहाँ तक कि कैंसर से भी लड़ता है और साथ ही साथ त्वचा पर मॉइस्चराइज़र का भी काम करता है। त्वचा के रोम छिद्रों को खोलकर धूल मिट्टी साफ करता है और त्वचा संबंधी रोगों जैसे एक्जिमा और डर्मेटिस से लड़ता है और घाव को जल्दी भरता है। शहद का उपयोग दिमाग के काम करने की शक्ति को सुधारता है और याददाश्त तेज करता है और साथ ही साथ एकाग्रता की शक्ति को भी बढ़ाता है। शहद का उपयोग अच्छी नींद और मन को शांत करने के लिए भी प्रयोग होता है। यह चीनी के स्थान पर एक स्वस्थ विकल्प है। शहद में जिंक और आयरन जैसी खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, जो कि हमारे शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली यानी शरीर को कई तरह की बीमारी से लड़ने के लिए मजबूत बनाते हैं। इसलिए जिन लोगों का भी इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है, वो लोग इसका सेवन कर अपनी इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत कर सकते हैं। शहद का सेवन कर अपने उच्च रक्तचाप को सही कर सकते हैं। कोलेस्ट्रॉल की बीमारी की समस्या आजकल आम हो गई है और कई लोग इस बीमारी से ग्रस्त हैं। वे लोग शहद खाकर अपने कोलेस्ट्रॉल लेवल को सही कर सकते हैं, क्योंकि शहद के अंदर मौजूद विटामिन कोलेस्ट्रॉल को सही रखने में मदद करते हैं। यह दिल की बीमारी होने के खतरे को कम करता है। शहद खांसी और गले में जलन के लिए एक प्राकृतिक उपचार है। यह शहद और दूध को एक साथ पीने से शरीर की हड्डियों को भी मजबूत कर सकते हैं। शहद सभी उम्र के व्यक्ति द्वारा इस्तेमाल किया जा सकता है। शहद और अदरक का सेवन पाचन को सही करता है और साथ ही साथ शहद, तुलसी, अदरक मिलाकर खाने से शरीर के दर्दों से भी राहत मिलती है। शहद का इस्तेमाल आप नहाने के बाद शहद में कुछ बूंदें पानी मिलाकर अपने शरीर पर मलें। ऐसा करने से शरीर में नमी आ जाएगी और त्वचा निखर जाएगी। त्वचा के साथ साथ बालों पर भी आप इसे लगा सकते हैं। जैसे अपने बालों में शहद के साथ तेल मिलाकर लगा लें और 15 मिनट बाद शैम्पू की मदद से बाल धो लें। ऐसा करने से बालों की रूसी भी खत्म हो जाती है।
तो फ्रेंड, इस तरह से मैंने डाबर हनी के बहुत सारे फ़ायदे बताए हैं और भी इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल आप दिन में एक ही बार करें, इससे ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करें। और यह छोटे बच्चों को भी नहीं देना चाहिए। और साथ ही साथ मधुमेह की बीमारी से अगर कोई पीड़ित है तो भी इसका इस्तेमाल कम करें या फिर न करें, क्योंकि इससे शुगर की बीमारी बढ़ सकती है। और साथ ही साथ ध्यान रहे कि हरा प्याज और बीन्स के साथ इसका इस्तेमाल न करें, इससे भी इससे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इसे खाने का समय सुबह सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। और शहद को कभी भी गर्म न करें, यह गर्म करके खाने से विषैला हो सकता है। तो इस तरह से फ्रेंड आप शहद का उपयोग गर्म पानी में या कुनकुने पानी में डालकर कर सकते हैं, यह बहुत ही लाभदायक है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आशा करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।